नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी ऐसे शेयर्स ढूंढ रहे हैं जो आप अगर अपने पोर्टफोलियो में रखना चाहते हैं, जो आपको आने वाले टाइम में करोड़पति बना दे, तो वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो के अंदर हमने ऐसे शेयर्स को चूज किया है जो मार्केट में monopoly रखते हैं। जी हाँ, वीडियो के टाइटल से, थंबनेल से आपको पता लग गया होगा कि हम इस वीडियो में monopoly shares की बात करना चाहते हैं। हम ऐसे स्कैनर्स को ढूंढते रहते हैं, ऐसी वेबसाइट्स पे स्टडी करते रहते हैं जहां पे काश हमें ऐसे स्टॉक्स मिल जाए जो monopoly में है। पर क्या दोस्तों आपने अपने घर में झांकने की कोशिश की है? सही सुना, क्या आपने अपने घर में झांकने की कोशिश की है कि आपके आसपास ऐसी कौन सी चीजें हैं जो monopoly shares को रिप्रेजेंट करती हैं? जी हां, मैं बात करता हूं हमेशा से ऐसे प्रोडक्ट सर्विसेज को चूज करने की जो आपके काम की हो, जो रिटेल के काम की हो और जिनके बिजनेस में घुसना नए प्लेयर्स के लिए बहुत ही बड़ा एंट्री बैरियर साबित होता हो, चाहे वो गवर्नमेंट की वजह से हो, चाहे वो उनकी अपनी क्वालिटी मैनेजमेंट की वजह से हो, क्वालिटी प्रोडक्ट सर्विसेज की वजह से हो, चाहे उनके प्रोडक्ट की डिमांड की वजह से हो। आज इस वीडियो के अंदर में ऐसे पूरे सात शेयर्स डिस्कस करने वाले हैं जो आपको करोड़पति बना सकते हैं। जी हां, आपकी पुश्तों को करोड़पति बना सकते हैं, क्योंकि वो हमारी पुश्तों को करोड़पति बनाते आए हैं जिन्होंने इन शेयर्स को अपने पोर्टफोलियो में रखा है। दोस्तों, इस वीडियो को सवाल जवाब के साथ खेलेंगे ताकि मजा आए, ताकि आपको हमेशा ये स्टॉक आपके जहन में छप जाए। पहला सवाल, पहला स्लोगन मैं आपके सामने रखता हूं, हर घर कुछ कहता है। दोस्तों, अगर आपने शेयर का नाम गेस कर लिया है तो कमेंट सेक्शन में जाइए, अभी लिख दीजिए उसका नाम। बट नाम लिख देने से आपको यह नहीं पता लगेगा कि हम इस शेयर को monopoly में क्यों काउंट कर रहे हैं, ऐसा क्या है इसका। एशियन पेंट्स लिमिटेड आपने सबने सुना होगा, आप सब जानते होंगे, आपने इनके प्रोडक्ट्स को यूज किया होगा। जी हाँ, कहता है हर घर कुछ कहता है। दोस्तों, अगर एशियन पेंट्स के पोर्टफोलियो पर नजर डाली जाए तो वो पेंट्स और वार्निश के एक सेगमेंट को रिप्रेजेंट करता है जिसका मार्केट शेयर बहुत ही बड़ा है। अगर एशियन पेंट्स के साइज की बात की जाए तो इंडिया का लीडर पेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। जी हां, एशिया का थर्ड लार्जेस्ट, वर्ल्ड का नाइन्थ लार्जेस्ट और इंडिया में मार्केट शेयर जो है वो 50% से ज्यादा है। और अगर डेकोरेटिव पेंट्स की बात की जाए तो एशियन पेंट्स का जो मार्केट शेयर है वो 60% से भी ज्यादा है। दोस्तों, यहां पे पेनिट्रेशन करना बहुत मुश्किल है। इसकी कॉम्पिटिटर है बर्जर पेंट्स, नेरोलेक, बट आपको पता होगा अगर, अगर आप मार्केट में जाते हैं तो सबसे पहले आपकी जुबान पे, आपके दिमाग में सिर्फ एक ही बात आती है, वो है एशियन पेंट्स। मार्केट कैप है तीन लाख सोलह हजार करोड़ का, करंट प्राइस चल रहा है three thousand three hundred rupees, twenty seven percent का आरओई है, थर्टी फोर परसेंट का आरओसी है, which makes it very very attractive. दोस्तों, एक नजर पीएस पे डालने की कोशिश कीजिए। एशियन पेंट्स का मार्केट कैप तीन लाख सोलह हजार करोड़ का मैंने बताया। उसके बाद बर्जर पेंट आता है सेवेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ पे, कंसाई नेरोलैक जो है थर्टी थ्री थाउजेंड करोड़ पे, इंडिगो पेंट्स ट्वेल्व थाउजेंड करोड़ पे, एस्को नोबल टेन थाउजेंड करोड़ पे, शालीमार पेंट्स फाइव ट्वेंटी करोड़ पे, युग डेकोर टेन करोड़ पे। मतलब मार्केट लीडर है दोस्तों। जो मार्केट लीडर है उसने कुछ किया हुआ तभी वो मार्केट लीडर बना है। उसने वो मेहनत की है, वो प्लांट लगाए हैं, वो मशीनरी लगाई है, वो सेटअप लगाया है, वो कैपिटल इन्फ्यूज किया अपने बिजनेस के अंदर में जो उसको लार्जेस्ट बनाता है। और जो लार्जेस्ट रहता है, सोच के देखिए दोस्तों, मैंने आपको कहा कि third largest in Asia, ninth largest in world, मतलब एशियन पेंट्स पूरे वर्ल्ड को भी सप्लाई करता है। No doubt the number one company in paint industry. दोस्तों, दूसरा शेयर जो इस कैटेगरी में जो इसकी monopoly है उसका एक स्लोगन आपको याद दिलाता हूं। अगर आपको स्लोगन याद आ जाए, उसकी एड याद आए, तो ऑटोमेटिक आपके चेहरे पे हंसी आ जाएगी। मैं याद दिलाता हूं, पकड़े रहना छोड़ना नहीं। जी हां, पकड़े रहना छोड़ना नहीं। और आप भी इस शेयर को पकड़ के बैठ जाइए, ये शेयर आपको करोड़पति जरूर बनाएगा। जी हां, मैं बात कर रहा हूं फेविकोल की। फेविकोल की, पर फेविकोल का तो कोई शेयर ही नहीं है।
ये वो कंपनी है जिसने ब्रांड को प्रोडक्ट बनाया और प्रोडक्ट को ही ब्रांड बनाया। फेविकोल हो, फेविक्विक हो, डॉक्टर फिक्सिट हो या एमसील हो। दोस्तों पहले इस इंडस्ट्री के अंदर में दो कंपनीज हुआ करती थी, पिडिलाइट इंडस्ट्रीज और दूसरी हुआ करती थी एरल्डाइट। 2020 में एरल्डाइट को एक्वायर किया पिडिलाइट इंडस्ट्री ने और इस सेगमेंट का मार्केट लीडर बन गया। दोस्तों पिडिलाइट इंडस्ट्री जिसको हम फेविकोल कहते हैं, उसका जो मेन प्रोडक्ट है वो एक्चुअल में एक व्हाइट एडेसिव है। पर अगर व्हाइट एडेसिव बनाने के लिए कोई भी नई कंपनी आएगी तो वो अपने आप को किसी ब्रांड के अंडर में ही मार्केट करेगी। कोई अपना नाम कुछ रख सकता है, कोई अपना नाम कुछ रख सकता है, बट फिर भी अगर आप बाजार में जाते हैं, आपको व्हाइट एडेसिव लेना है जो चिपकाने वाला पदार्थ होता है, जो लकड़ी चिपकाने काम आता है, सनमाइका चिपकाने काम आता है, पेपर चिपकाने काम आता है, बच्चों की स्टेशनरी में काम आता है। अगर आपको लेना है वो व्हाइट एडेसिव तो क्या मार्केट में जाके आप क्या कहते हैं? फेविकोल दे दीजिए। जी हाँ, आप मांगते हैं फेविकोल और ऑटोमेटिकली जो उसका जो ब्रांड रिकॉल वैल्यू है वो बहुत ही जबरदस्त है। कोई भी व्हाइट एडेसिव लेने के लिए जाएगा, कुछ चिपकाने वाला पदार्थ अगर आपको खरीदना है, you will be asking for Fevicol. So this is how the market shares are built. And can you believe Pidilite Industries का मार्केट शेयर कितना है? This is more than 73%। This is huge. Market penetration बहुत ही बहुत मुश्किल है। अगर आप कुछ भी लेने जाएंगे चिपकाने के लिए या स्टेशनरी के लिए तो आप फेविक्विक लेके आएंगे, फेविकोल लेके आएंगे। अगर आपको घर को सीलन से बचाना है तो आप डॉक्टर फिक्स लेने जाएंगे, फेविकोल का प्रोडक्ट है। अगर आप एमसील लेने जाएंगे तो एमसील बोलेंगे, आप पाइप चिपकाने वाला प्रोडक्ट नहीं मांगेंगे, आप कहेंगे एमसील दे दीजिए। हो सकता है दूसरे प्रोडक्ट मार्केट में होंगे बट आपके मुंह से निकलने वाला है एमसील। तो एक ऐसी कंपनी जिसने प्रोडक्ट को ही ब्रांड बनाया है, ब्रांड को ही प्रोडक्ट बनाया है, Pidilite Industry is the second share for you. चलिए एक नजर इसके फाइनेंशियल्स पे डाल लेते हैं। एक लाख बीस हजार करोड़ की कंपनी है दोस्तों, 29.4% का आरओसीई है और आरओई है 22% का, which makes it very very attractive cash rich company है। और अगर पीएस में नजर डालने की कोशिश करें, है कौन? ये केमिकल इंडस्ट्री से आता है दोस्तों, SRF, Aarti drugs, Deepak nitrite, but ये पर कोई भी कंपनी ऐसा प्रोडक्ट नहीं बनाती जो एडेसिव हो। सो पिडिलाइट इंडस्ट्रीज बनता है दूसरा स्टॉक इस monopoly लिस्ट का। बट आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल नोटिफिकेशन को हिट कर देंगे तो आपको मेरी आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको नोटिफाई होंगी, आप उन वीडियोस को सबसे पहले देख सकते हैं। और हाँ, ऐसा करने से आपको हमें मोटिवेट भी करते हैं, आपकी मोटिवेशन मुझे मिलती है, मैं मोटिवेट होता हूं आपके लिए ऐसी वीडियोस बनाने के लिए। चलिए वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तीसरा स्लोगन आपके सामने रख रहा हूं, buy smart big saving. Buy smart big saving. सोच सकते हैं, स्मार्ट खरीदिए ज्यादा बचाइए, स्मार्ट खरीदिए ज्यादा बचाइए। मतलब आपको कुछ खरीदने की बात हो रही है ज्यादा बचाने के लिए, मतलब घर की बात कर रहा हूं, घर में ऐसी कौन सी चीजें हैं जो बार बार खरीदना चाहेंगे और ज्यादा खरीदना चाहेंगे, ज्यादा बचाना चाहेंगे। जी हां, मैं बात कर रहा हूं ग्रोसरीज की। अगर आप ग्रोसरीज की बात करना चाह रहे हैं तो एक ऐसा सुपरमार्ट जिसको हम कहते हैं एवेन्यू सुपरमार्ट, जिसके जो कॉम्पिटिटर्स हैं जैसे बिग बाजार है, मोर के स्टोर्स हैं, बट ये मार्केट लीडर क्यों है ये जानना आपका बहुत जरूरी है। दोस्तों एवेन्यू सुपरमार्ट के पूरे इंडिया में 214 के आसपास स्टोर्स हैं। दोस्तों एवेन्यू सुपरमार्ट का जो रेवेन्यू है 52% ऑफ रेवेन्यू जो आता है वो फूड प्रोडक्ट से आता है, 20% रेवेन्यू जो आता है वो एफएमसीजी सेगमेंट से आता है और बाकी का रेवेन्यू आता है अपैरल्स और बाकी मर्चेंडाइज से। दोस्तों एवेन्यू सुपरमार्ट की खासियत क्या है, कैसे वो इस सेगमेंट का मार्केट लीडर है, यहाँ पे बात करते हैं हम टर्न अराउंड टाइम की। मतलब एक प्रोडक्ट जब एक सुपर स्टोर में आएगा तो वो कितने दिन में बिक जाएगा, उसकी वापस से डिमांड कब से क्रिएट होने वाली है। दोस्तों अगर ये एनालिसिस को देखा जाए तो एवेन्यू सुपर मार्ट्स में जितने भी प्रोडक्ट्स उसकी शॉप्स में आते हैं, जो उनके मार्ट्स के अंडर में आते हैं, वो तीस दिन के टर्न अराउंड टाइम के अंदर में बिक जाते हैं। मतलब तीस दिन के अंदर अंदर वापस से उनको डिमांड करना पड़ता है, एवेन्यू सुपर मार्ट को खरीदना पड़ता है आप लोगों के लिए, रिटेल के लिए। जबकि बाकी जितने भी बिग बाजार टाइप के स्टोर्स हैं उनका जो टीटी टाइम है, जिसको टर्न अराउंड टाइम कहते हैं, वो है सेवेंटी डेज। मतलब जितनी भी कंपनीज एवेन्यू सुपर मार्ट्स को माल सप्लाई करती है उनको हर तीस दिन में माल सप्लाई करना है और बाकी कंपनीज को, बाकी सुपर स्टोर्स को देना है सत्तर दिन में। कहां तीस कहां सत्तर, डबल से ज्यादा टाइम वो लोग ले रहे हैं। तो ज्यादा बार्गेनिंग होती है, ज्यादा मार्जिन होते हैं। एवेन्यू सुपर मार्ट की monopoly रहती है, वो कह सकता है कि भाई मुझे ज्यादा डिस्काउंट चाहिए, ज्यादा डिस्काउंट वो सप्लायर से लेता है, वो सप्लायर से डिस्काउंट को पास करता है आपको, तो आपको सस्ते प्रोडक्ट मिलते हैं। इसीलिए एवेन्यू सुपर मार्ट के मार्जिन हाई हैं, डिस्काउंटेड प्राइसेस हैं, डिस्काउंटेड प्रोडक्ट्स हैं और आपको ये शेयर बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव दिखाई देता है। चलिए इसके भी फाइनेंशियल्स पे एक नजर डालते हैं और देखते हैं हमें इसको क्यों लेना चाहिए। दोस्तों दस रुपए की फेस वैल्यू पे शेयर मिल रहा है, दो लाख चौहत्तर हजार करोड़ की मार्केट कैप है, बहुत ही जबरदस्त है, चार हजार दो सौ चालीस रुपए का इसका भाव है। महंगी चीजें महंगी मिलती हैं, अच्छी चीजें और भी महंगी मिलती हैं। आरओसी है बारह परसेंट के आसपास का, आरओई भी नाइन पॉइंट फोर परसेंट के आसपास का है। अगर इसके पीएस को देखा जाए तो कौन पीएस में आते हैं, एवेन्यू सुपर मार्ट्स के साथ में ट्रेंट आता है जिसका मार्केट शेयर है thirty four thousand nine twenty four को, खाली चौंतीस हजार करोड़ का कहां, दो लाख चौहत्तर हजार करोड़ का कहां। वी रिटेल आता है छह हजार सात सौ पचपन करोड़, अरविंद फैशन आता है दो हजार आठ सौ करोड़, फ्यूचर रिटेल दो हजार पांच सौ करोड़, स्पेंसर्स में आता है नौ सौ तिहत्तर करोड़। ऑब्वियसली मार्केट लीडर है। दोस्तों जो मार्केट लीडर्स होते हैं वो इतना बड़ा गैप बना के चल जाते हैं कि उनको फॉलो करना बड़ा मुश्किल होता है, उनका मार्केट को पेनिट्रेट करना बहुत मुश्किल होता है, एंट्री बैरियर उस सेगमेंट में बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए एवेन्यू सुपरमार्ट बनता है थर्ड हीरो इस monopoly shares की लिस्ट में। चौथा शेयर जिसको हम कहते हैं life line of the nation, can you guess it? Any guesses? One, two, three. Here we go. Yes, I am talking about IRCTC, the lifeline of the country. Railway network का शेयर IRCTC. IRCTC की वेबसाइट को सबसे ज्यादा बार देखा जाता है, thirty to forty million times in a month उसकी वेबसाइट को देखा जाता है। एकमात्र कंपनी जो रेलवेज में है, एकमात्र कंपनी जो रेल नीर करके पानी बेचती है रेलवे स्टेशन पे, और किसी को पानी बेचना अलाउड नहीं है। एकमात्र कंपनी जो रेलवे स्टेशन पे फूड कैटरिंग का काम करती है, एकमात्र कंपनी जो रेलवे की टिकटिंग बुक कराने का काम करती है। तो ऐसी monopoly किसके पास है? अभी गवर्नमेंट ने किसी भी प्राइवेट प्लेयर को इस सेगमेंट में एंट्री करने नहीं दिया है। तो obviously this is the monopolist company in the country. And guys, because of the Covid pandemic, yes this company was hit badly, but क्या आपको नहीं लगता कि ये एक टेम्परेरी फेज है? कोविड एक टेम्परेरी फेज है, साल भर में, छह महीने में, दो साल में जैसे ही लोग इससे उभर के आएंगे, this company will boom like anything. ये एक ऐसी अट्रैक्टिव प्राइसिंग पे मिल रहा है, लोगों को लग रहा है कि अभी शेयर नहीं चल रहा। दोस्तों असली इन्वेस्टर्स क्या करते हैं, वो शेयर्स को जब बाय करते हैं जब वो अंडर वैल्यूड हो जाते हैं, जब उनकी डिमांड होती है, उनके प्रोडक्ट में जान होती है, उनकी सर्विसेज में जान होती है, पर भाव सस्ते मिल रहे होते हैं। तो ये एक ऐसा शेयर है जिसपे आपको नजर गड़ा के रखनी चाहिए। जैसे आपको लगेगा कि लोग सड़क पे आ रहे हैं, लोग जाना चाह रहे हैं, घूम रहे हैं, डेस्टिनेशन पे जा रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, अपने काम से जा रहे हैं, टूर्स के लिए जा रहे हैं, ट्रेवल्स के लिए जा रहे हैं, रिश्तेदारों के लिए जा रहे हैं, तो दोस्तों रेलवे नेटवर्क के बिना नहीं हो सकता और उसके लिए आपको उसकी टिकट को बुक कराना पड़ेगा। आईआरसीटीसी के पास आपको जाना ही पड़ेगा। So this becomes the fourth superstar in the category of monopoly shares. दोस्तों I hope you liking this video. पसंद आ रहा है तो प्लीज एक थम्स अप दे दीजिए, लाइक बटन को प्रेस कर दीजिए, कमेंट सेक्शन में यस लिख दीजिए कि you are liking this video, और ऐसे वीडियोस, ऐसे ही एनर्जेटिक वीडियोस आपके लिए हमेशा लेके आता रहूंगा। नेक्स्ट शेयर आपके लिए लेके आता हूं बहुत ही जबरदस्त, जिसको आप जानते हैं मैंने क्या कहा, सारे शेयर्स आपके घर से निकाल के लेके आऊंगा। पांचवा शेयर, उसका स्लोगन आपके सामने देता हूं, बताइए उसका नाम कमेंट सेक्शन में, अभी किस शेयर की बात कर रहा हूं। गुड फूड गुड लाइफ। जी हां, गुड फूड गुड लाइफ, डेढ़ सौ साल पुरानी कंपनी। कौन सी कंपनी है दोस्तों? जी हाँ, इसके प्रोडक्ट आपने खाए होंगे, monopoly प्रोडक्ट है। एक ऐसा टाइम जब इसके एक प्रोडक्ट के ऊपर में लेड होने का संकेत पाया गया था, लेड होने की शंका जताई गई थी, कोर्ट ने इसको थोड़े दिन के लिए बैन कर दिया था इस प्रोडक्ट को। जी हाँ, आपके मेरे घर में इसके बिना नाश्ता नहीं होता होगा। जी हाँ, अगर आप पहाड़ों पर जाते हैं तो सबसे पहले आप इसी प्रोडक्ट को ढूंढते हैं। मैं बात कर रहा हूं मैगी की। जी हाँ, मैगी एक ऐसा प्रोडक्ट है जो घर घर में है, घर घर में। दोस्तों कुछ टाइम के लिए मैगी एक ऐसा प्रोडक्ट था जिसको बैन कर दिया गया था, लेड होने की संभावना इसमें जताई गई थी, बट कंपनी ने फाइंड आउट किया, कंपनी ने फाइंड आउट किया और बताया कि नहीं, हमारे प्रोडक्ट बिल्कुल सेफ हैं, बिल्कुल किड्स खा सकते हैं, बड़े खा सकते हैं, बूढ़े खा सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। जब कंपनी ने उस केस को जीता और उसके बाद से आज मैगी की सेल मल्टीप्लाई हो गई है, मल्टीफोल्ड हो गई। गाइस, बाजार में पतंजलि के नूडल्स भी हैं, टॉप रेमन के नूडल्स भी हैं, बट जो मैगी नूडल्स जो खाते हैं वो और दूसरा नूडल्स नहीं खाते। और मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि अगर आप नूडल्स लेने मार्केट में जाएंगे तो मैगी के नूडल्स ही लेके आएंगे और कोई प्रोडक्ट आपको नहीं जमने वाला है, आप नहीं लेके आने वाले हैं। मैगी के अलावा नेस्कैफे, किटकैट, मंच, ये बहुत ही फेमस प्रोडक्ट्स है गाइस। आपको मालूम होगा चॉकलेट के सेगमेंट में नेस्ले का जवाब नहीं, बट क्या आपको मालूम है कि नेस्ले की monopoly मैगी से नहीं है? एक ऐसा प्रोडक्ट है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो हर पेरेंट के लिए, जी हां मैं बात कर रहा हूं पेरेंट्स की, जो पेरेंट्स फेवरेट है, पेरेंट्स के सेंटिमेंट से जुड़ा है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं सेरेलेक की और लैक्टोजन की। ये ऐसे दो प्रोडक्ट्स हैं जो बचपन में आपने और मैंने भी खाए होंगे, नहीं खाए होंगे ऐसा हो ही नहीं सकता। हर घर में सेरेलेक और लैक्टोजन ये दो प्रोडक्ट्स हैं जो बच्चों से जुड़े हुए हैं। और अगर पेरेंट्स को कहा जाए कि इनके कॉम्पिटिटर्स आ गए हैं, इससे बेटर प्रोडक्ट मार्केट में आ गया, तो क्या आप पेरेंट्स के उस सेंटिमेंट को हिला पाएंगे? क्या पेरेंट्स के उस कॉन्फिडेंस को हिला पाएंगे नेस्ले के ऊपर से? जी नहीं। तो नेस्ले का जो मेन रेवेन्यू है वो आता है इस बेबी प्रोडक्ट से, और बेबी प्रोडक्ट सेगमेंट के अंदर में market penetration is absolutely next to impossible. तो this makes Nestle the fifth best share in the category of monopoly shares. I hope you are loving this video. I hope, can you believe कि बेबी प्रोडक्ट सेगमेंट में मार्केट शेयर क्या है नेस्ले का? 85%, which is huge, which is absolutely huge. 85% is big guys. जिसका मार्केट शेयर 85% हो, सोचिए वो घर घर में घुसा हुआ है, पक्का है वो आपके मेरे घर के अंदर में है। तो this is the best share. किसी भी भाव पे लीजिए, किसी भी भाव पे एक्युमुलेट कीजिए, करते रहिए। इसने हमारी पुश्तों को करोड़पति बनाया और आने वाली पुश्तों को भी करोड़पति बनाता ही रहेगा ये शेयर। चलिए नेक्स्ट एक स्लोगन आपके सामने रख रहा हूं, दो स्लोगन आपके सामने रख रहा हूं। I hope you can guess this share. One is GoPro.
GoPro means go professional. And second, made like a gun. आप गूगल भी कर चुके होंगे, नहीं किया तो सोच के देखिए कि ऐसी चीज इसकी है, एक ऐसा प्रोडक्ट इसका है जिसपे बैठ के आप कहते हैं शान की सवारी। जी हाँ, एब्सोल्यूट शान की सवारी। आपको लगता है रॉयल महसूस कर रहे हैं। आपने बाइक तो बहुत चलाई हुई गाइस, बट जो मजा एनफील्ड चलाने का है, जो मजा बुलेट चलाने का है, जो मजा रॉयल एनफील्ड चलाने का है, वो किसी चीज का नहीं है। आप कार ओनर भी होंगे पर आप रॉयल एनफील्ड पे बैठ के अपने आप को राजा से कम नहीं समझते। आपको हाइकिंग करनी हो, आपको ट्रैकिंग करनी हो, आपको ऑफिस जाना हो, जहां मर्जी जाना हो, अगर आप महंगी बाइक के शौकीन हैं, अगर आप महंगी बाइक खरीदने गए हैं या अगर आप एनफील्ड खरीदने गए हैं, तो guys I can sure you आप एनफील्ड ही लेके आएंगे। आप उसके अगेंस्ट में बजाज की पल्सर या टीवीएस मोटर्स की कोई बाइक लेने नहीं जाएंगे। आप टीवीएस मोटर लेने गए तो टीवीएस मोटर लेने जाएंगे, हो सकता है बजाज को कंपेयर करके लें, बट एनफील्ड के कंपैरिजन में आप कोई कंपैरिजन नहीं करेंगे। When your mind is made up कि आपको एनफील्ड ही करनी है तो you will go and buy Enfield. आप प्राइस नहीं देखने वाले हैं। तो रॉयल एनफील्ड किसकी है? Eicher Motors. Eicher Motors is the sixth contender in the monopoly stock list और which makes it very very special at any any damn price. 125 CC की जो बाइक है आयशर मोटर का जो मार्केट शेयर है वो शायद 26% के आसपास में आता है, बट जहां हम बात करते हैं 250 सीसी से 750 सीसी, 250 सीसी से 750 सीसी की, वहां पे इसका मार्केट शेयर है 96%। Guys give a big hand, yes absolutely it is the biggest market share of any bike company. Eicher Motor Bullet एक ही मोटरसाइकिल से इसकी दुनिया बदल के रह गई है दोस्तों, और हमारी दुनिया को बदलने के लिए आयशर मोटर का धन्यवाद, और हमारी आपकी दुनिया को भी रॉयल बनाने के लिए रॉयल एनफील्ड काफी है। दोस्तों एनफील्ड एक ऐसी प्रीमियम बाइक है जिसकी कॉस्ट ऑफ रनिंग बहुत ज्यादा नहीं है, उसकी मेंटेनेंस बहुत हैवी नहीं है। अगर आप हार्ले डेविडसन लेने जाएंगे तो शायद उसकी मेंटेनेंस को कराते कराते आप पागल हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे, आप आउट ऑफ बजट चले जाएंगे। बट एनफील्ड की मेंटेनेंस के लिए आपको शायद आउट ऑफ बजट आप नहीं होंगे और हमेशा उसको शान से रखना चाहेंगे। शान की सवारी आपके घर में रहने वाली है, तो आप ही के घर से मैंने छठा स्टॉक निकाला विच इज आयशर मोटर. चलिए इसके फाइनेंशियल्स को भी देख लेते हैं एक बार कैसे दिखाई देते हैं। 79,000 करोड़ का मार्केट शेयर है गाइस, 12% का आरओई है, 16% का इसका ROC which is very very attractive, face value one rupees का है। और इसके पीएस को अगर देखने की कोशिश करें तो पीएस में हीरो मोटर कॉर्प आता है 58,000 करोड़ का, टीवीएस मोटर्स आता है 25,000 करोड़ का। So Eicher Motor is the sixth pick in the monopoly shares. चलिए इस लिस्ट में आखिरी नाम आपके घर से निकालते हैं, आखिरी प्रोडक्ट आपके घर से निकालते हैं जो सुबह के नाश्ते से शुरू होता है। जी हाँ, इसके बिना आपका नाश्ता नहीं होता। अगर आप चाय पे बैठे हैं तो इसके बिना आपकी चाय अधूरी है, अगर कॉफी पे बैठे तो भी इसके बिना आपकी कॉफी अधूरी है। Seventh share in the list of monopoly shares is Britannia Industries. 100 साल की लीगेसी है, 9000 करोड़ के आसपास का सालाना टर्नओवर है। बिस्किट सेगमेंट्स में इसका जवाब नहीं। गुड डे से लेके लिटिल हार्ट्स अगर बात करते हैं आप बॉबन की या किसी भी बड़े प्रीमियम सेगमेंट की या छोटे टाइगर बिस्किट्स की, इसका जवाब नहीं। हर घर में पेनिट्रेट करता है। 50% से ज्यादा घरों में ब्रिटानिया के बिस्किट्स खाए जाते हैं, उनके रस्क खाए जाते हैं, उनके प्रीमियम सेगमेंट्स के बिस्किट खाए जाते हैं, उनके लोअर सेगमेंट्स के बिस्किट खाए जाते हैं। दोस्तों 90% रेवेन्यू इसका बिस्किट सेगमेंट्स में से आता है और ब्रिटानिया को मार्केट लीडर बनाता है। तो इसके फाइनेंशियल्स पे भी नजर डाल लेते हैं, देखते हैं ब्रिटानिया कैसा दिखाई देता है। वन रुपए का फेस वैल्यू है, 97,000 करोड़ का मार्केट कैप है, ROE which is very very attractive at 47% and ROC is again 45% and market pair कौन है?
जी हाँ, only two market leaders in the segment, one is Nestle and second is Britannia Industries. Nestle के पास बिस्किट्स नहीं है, चॉकलेट्स हैं और बेबी प्रोडक्ट्स हैं, बट ब्रिटानिया के पास बिस्किट्स है, बिस्किट्स हैं और बिस्किट्स के बिना हमारी इंडियन चाय तो अधूरी है guys. So guys I hope आपको ये सात शेयर पसंद आए होंगे और ऐसे ही अपने घर में से ही आप मल्टी बैगर्स ढूंढ सकते हैं, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। हम ढूंढते हैं वेबसाइट्स के ऊपर में, हमें लगता है कोई आके बता दे, बट अगर हम अपने आसपास में ही नजर डालेंगे तो हमारे आसपास मल्टी बैगर शेयर्स मौजूद हैं जो हमें करोड़पति बनाते आए हैं, करोड़पति बनाते चले जाएंगे। शर्त है आपको उनको समझना है, उनमें विश्वास करना है, उनको स्टडी कीजिए। और गाइस इनमें किसी भी शेयर्स में इन्वेस्टमेंट का डिसीजन लेने से पहले अपनी एनालिसिस कर लीजिएगा, क्योंकि ये मेरा नजरिया है, मुझे लगता है, इसलिए मैंने आपको वीडियो को बनाया। और मुझे मोटिवेट करने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए और प्लीज अपने कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट्स को लिखिए कि आप और किस सेगमेंट पे किस प्रोडक्ट के ऊपर वीडियो चाहते हैं। जो सबसे ज्यादा कमेंट्स होंगे पर्सनली पढ़ूंगा, पर्सनली रिप्लाई करूंगा और आपको नया वीडियो जरूर लेके आऊंगा। Thank you so much for watching this video. Take care, bye bye, जय हिंद।